अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ chicken angara की मज़ेदार रेसिपी। Chicken angara की इस रेसिपी को आप रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा या फिर ढाबे से भी ज़्यादा यम्मी और डिलीशियस घर में ही बना के आसानी से रेडी कर सकते हैं। और बेसिक मसालों से हम ये chicken angara बनाएंगे और बहुत लजीज हमारा chicken angara बन के तैयार होता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं, लेकिन आपसे मेरी हमल रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल Ruby's bakes को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आइए हम देख लेते हैं chicken angara बनाने के लिए हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी। तो chicken angara बनाने सबसे पहले हम मसाला रेडी कर लेते हैं। Chicken angara बनाने के लिए मैंने दो प्याज ली थी बड़े साइज़ की और लॉन्ग शेप में हमने कट किया था प्याज को। प्याज को कट करने के बाद प्याज को हमने अच्छे से फ्राई किया है, गोल्डन फ्राई। और टू टेबल स्पून मैंने लिया है यहाँ पर मींग। बाय the way अगर आपके पास में मींग नहीं है तो आप इसमें काजू का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम ग्राइंडिंग जार लेंगे और सबसे पहले हम इसमें डालने वाले हैं फ्राई प्याज। और फ्राई प्याज के बाद इसी में हम ऐड कर देंगे मींगे। हमने ये टू टेबल स्पून मींग ली थी तो ये भी इसी में ऐड कर देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और बिल्कुल फ़ाइन हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इस पेस्ट को हम रखेंगे साइड में। Chicken angara का खुशबूदार हम मसाला भी रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने one and half table spoon ज़ीरा लिया है और तीन इंच का मैंने लिया है इसमें दालचीनी, आठ से दस इसमें हमने लिए काली मिरी, तीन लौंग लिए, तीन हमने बड़ी इलायची लिए इसमें और छः हमने लिए इसमें लाल मिर्ची। और हमने इसमें पैन में लिया है धनिया, तो हमने तीन टेबल स्पून धनिया लिया है। अब सारे ही इंग्रेडिएंट को अच्छे से हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे और इस पॉइंट पे अभी हम फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई रख के अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे सारे ही मसालों को। और मसाले हमारे अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाएं, फिर हम ग्राइंडिंग जार में डाल के बिल्कुल फ़ाइन ग्राइंड कर लेंगे। मसालों को रखेंगे साइड में। अब हमें चाहिए होगी चिकन, तो एक किलोग्राम मैंने चिकन ली, तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश किया है चिकन को। और चिकन को अभी हम मैरिनेट कर लेंगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी वन टेबल स्पून और वन टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक के बाद इसमें हम ऐड करेंगे Kashmiri red chilli का पाउडर। तो one and half table spoon मैंने इसमें Kashmiri red chilli का पाउडर लिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे फ्रेश अदरक लहसुन का paste. One and half table spoon मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। अब इसी बीच हम इसमें शामिल कर देंगे orange food colour half teaspoon. और अभी इसमें हमने दही वगैरह शामिल नहीं किया है तो दही भी ऐड कर देते हैं। मैंने 200 ग्राम ये दही लिया है। जब आप दही ले रहे हो तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा खट्टा या फिर मीठा दही नहीं लेना है। मैंने ये फ्रेश दही लिया है और अच्छे से फेंट लेंगे दही को, बिल्कुल लम फ्री कर लेंगे।
फेंटा हुआ दही डाल देंगे चिकन में और chicken angara का खुशबूदार हमने मसाला रेडी किया था, ड्राई रोस्ट करके हमने ग्राइंडिंग जार में डाल के ग्राइंड किया था, तो ये सारा मसाला भी हम ऐड कर देंगे और अच्छे से मैरिनेट कर देंगे। हम चिकन को मैरिनेट करके एक घंटे के लिए साइड में रख देंगे। अगर आपके पास में ज़्यादा टाइम है तो आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हो। जितनी देर आप इसे रखते हो मैरिनेट करके, इसमें टेस्ट इतना ही अच्छा आता है। तो चिकन को एक घंटा हो गया और मैंने ये ऑयल लिया है। तो जिस ऑयल में हमने प्याज को फ्राई किया था उसी ऑयल का हम यूज़ करेंगे chicken angara बनाने के लिए। बहुत अच्छा टेस्ट आता है और 150 ग्राम मैंने इसमें ऑयल का यूज़ किया है। तो ऑयल का हम इसमें कम ही यूज़ करेंगे। अगर हम कौरमा वगैरह बनाते तो उसमें थोड़ा ज़्यादा ऑयल का यूज़ होता है, लेकिन chicken angara में ऑयल का थोड़ा कम यूज़ होता है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो 200 ग्राम मैंने टमाटर को ग्राइंडिंग जार में डाल के और बिना पानी के ग्राइंड किया, तो ये भी इसी में डाल देंगे। तो इसमें हमने सारे इंग्रेडिएंट डाल दिए। इसमें हमने टमाटर की प्यूरी वगैरह भी इसमें ऐड कर दिया। अब हम सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को हाई रखे 10 से 15 मिनट अच्छे से कुक कर लेंगे। तो 10 दस से 15 मिनट के बाद आइए अब हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो इसकी ग्रेवी भी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इस पॉइंट पे हम फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। 10 से 15 मिनट में हमारी चिकन बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है और इसमें अभी किसी भी तरीके की स्मेल वगैरह भी नहीं आ रही है कोई भी मसाले की। अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे, हमने ब्राउन प्याज और मैंगो को ग्राइंड किया था तो ये पेस्ट भी इसी में ऐड कर देंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब जार में काफ़ी मसाला लगा हुआ था, उसी जार में हम आधा कप पानी डालेंगे और हम चिकन में ही ऐड कर देंगे। तो chicken angara को हम दो मिनट और अच्छे से कुक कर लेंगे और यहाँ पे इसका लुक देख सकते हो, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला या फिर ढाबे वाला इसका लुक आया है। और उससे भी ज़्यादा अगर आप घर में बनाते हो तो आपका chicken angara उससे भी ज़्यादा डिलीशियस और यमी बन के तैयार होता है। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर देते हैं, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब ये chicken angara है तो इसमें ख़ास स्टेप भी करना है, इसमें हमें Smoky फ्लेवर देना है। तो Smoky फ्लेवर के लिए हम जलता हुआ चारकोल लेंगे और मैंने यहाँ पे फॉइल पेपर का यूज़ किया है, आप चाहें तो इसमें प्याली वगैरह का यूज़ करना चाहते हो तो उसका भी आप कर सकते हो। अब चारकोल पे हम डाल देंगे टू tbsp oil और ऑयल डालने के बाद हम इसे कवर कर देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। और chicken angara में पाँच से छः मिनट के बाद जब Smoky फ्लेवर रिलीज़ हो जाए फिर इसका हम ढक्कन हटा देंगे और इसमें से हम जलता हुआ चारकोल भी निकाल देंगे। तो इस तरह से बेसिक मसालों से हमारा ये chicken angara रेडी हो गया है। बहुत ही यम्मी डिलीशियस ये बन के तैयार होता है। और जब आप इसे बनाएंगे तो आप खुद नहीं पहचान पाएंगे chicken angara आपने बनाया, इतना मज़ेदार बन के तैयार होता है। और आप इसे रुमाली रोटी, बटर नान, तंदूरी नान जिस तरह से भी चाहें आप इसे इंजॉय कर सकते हो या फिर आप इसे राइस के साथ में भी इंजॉय कर सकते हो।
तो अभी हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और यहाँ पे देख सकते हो इसका लुक बहुत यम्मी और खुशबूदार हमारा ये chicken angara रेडी हुआ है। मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को चिकन अंगारे की बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। फैमिली फ्रेंड के साथ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताएं आपका chicken angara कैसा बना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।